गुड मोनिग पैरि वद्ध्यारतियों, आज हम टाइपs of clauses और sentences के बारे में संचित में जानने का प्रयास करेंगे की clause क्या होते हैं, sentences क्या होते हैं तो हम यहाँ देखते हैं मेरे पहरे विद्धियारतियों clauses क्या होते हैं तो सबसे पहले हम जानने का प्रयास करेंगे clause क्या होता है तो सबसे पहले हम देखते हैं a clause is a group of words इस चीज को ध्यान रखिए group of words पे पहली बात a group of words that has a subject and predicate that has a subject and predicate तो उसका एक subject एक से ज्यादा subject भी हो सकते हैं और predicate भी हो सकता है तो clause क्या है पहली बाद तो group of words है जैसे हमने पिछले वीडियो में हमने आपको बताया था जब हमने word, phrase, clause और sentence इसकी बीच में अंतर समझाए था तो group of words तो phrase भी है, clause भी है और sentence भी है और पर subject और predicate वाली बात है तो phrase में subject और predicate नहीं होता clause में subject और predicate होता है दूसी बाद it may give incomplete or even complete meaning even complete meaning तो हमने पिछले वीडियो में ये देखा था कि phrase जो है वो partial meaning या incomplete meaning देता है लेकिन हमारा जो group of words ये clause का जो है ये complete और incomplete दोनों तरह के meaning दे सकता है जब कि phrase partial meaning देता था ठीक है ये दो important बात है यहाँ पर आती है अब इसके बाद हम देखते हैं कि clause कितने प्रकार के होते है clause tree बनाते हैं उस clause tree के जरिए हम इनको समझने का प्रयास करते हैं चलिए हम ये clause tree बनाते हैं इदर पर ये पहला देख रहे हैं अब इस तरफ हमने ये clause tree इसको हम अलग अलग से पार्टिस इसको हम tree form बोलते हैं यहाँ clause tree में हम देख रहे हैं कि इस तरफ पहले क्या clause में पहला हमारा हो गया dependent clause पहला हमारा होता है dependent clause ये dependent clause और दूसरा होता है independent clause तो ये दो तरह के clause हैं अब independent clause में हम देखते हैं कि ये दो तरह से हमें independent clause को दो भाग में डिवाइड कर सकते हैं इसको एक मानले main clause या principal clause वाला और दूसरा आपका coordinate clause इसको हमने ऐसा क्यों किया है अब यह आपको समझ में आ जाएगा कि coordinate clause को यहाँ क्यों लिया है क्योंकि इसके आगे भी बहुत link है इसके आगे के sentence वाकर रचना से इसलिए हमने ऐसा किया हुआ है दूसरा यहाँ dependent clause तो dependent clause जैसे phrases आपने पढ़े थे noun phrase होता है वैसे noun clause भी होता है फिर जैसे adjective phrase होता तो adjective clause भी होता है काम भी वहीं होते है जो आपने पिछले वीडियो में हमने बता है तो जब हम इसको detail में पढ़ेंगे तो पना है वो संचित्तों बहुत दोराओ करेंगे और adverb clause भी होता है यह तीन तरह के clauses जैसे तीन तरह के noun थे वैसे तीन तरह के phrases थे और तरह के phrases भी थे लेकिन यह तीन तरह के clauses इसमें आएंगे अब हम क्या है इसको dependent और independent को यहाँ जो हमने clause को define किया हुआ था उस clause कि में जो हमने main चीज पहले तो यह देखी थी group of words है दूसरी चीज यह देखी थी complete और incomplete meaning देखे और एक और important is subject and predicate तो phrase भी group of words है clause भी group of words है sentence भी group of words है लेकिन subject and predicate phrase में नहीं होता लेकिन आपके clause और sentence में होता है और यह complete और incomplete meaning sentence भी दे सकता है sentence तो complete ही meaning देगा है incomplete नहीं देगा लेकिन हमारा clause complete और incomplete meaning दोनों दे सकता है अब इसको हम उधारण से समझने का प्रयास करेंगे चलिए पहले हम ले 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 ते independent clause में main clause में जैसे हम एक उधारण example ले ले समझने के लिए he has a car अब दूसरा यहां पर लिखते हैं he has a car and his friend has a car and a bike his friend has a motorbike and has a motorbike अब यहां पर हम देख रहे हैं कि he has a car इसमें अगर यह group of words हो गया दूसरा इसमें हम देख रहे हैं कि यहां पर इसका यह subject है और फिर इसके plus यह पूरा वाक जो है वो प्रिडिकेट है तो subject plus प्रिडिकेट इसमें है यह अपना sentence भी है और यह किसी स्वैसे यह main clause हो सकता है अब भी हम इसको समझेंगे कि कैसी यह main clause हो सकता है अब यह coordinate clause जब हम and but either or neither nor ऐसे conjunction से दो वाक्यों को जोड़ते हैं और दोनों क्या है independent होते हैं independent का मतलब क्या है स्वतंत्र प्रधान उपवाक की तरह काम करते हैं और dependent का मतलब होता asset अब asset उपवाक क्या होता अभी हम देखेंगे पहले हम दिल को समझ लें यहां and ने दो independent clause को जूड़ा है जैसे यह main clause था he has a car यहां भी है he has a car और उसके साथ एक end के साथ जूड़ते है his friend has a motorbike तो यह दोनों को हमने जोड़ दिया तो यह coordinate clause है लेकिन दोनों में independent clauses हैं और दोनों ने मिलकर sentences तैयार किये हैं यहां main clause अब कैसे यह main clause जो है sentence के रूप में भी काम कर सकता है और यह क्या है किसी sentence के अंदर main clause जो है आपका वो main part sentence का बनके independent clause के रूप में भी काम कर सकता है अब यहां dependent clause में इसको देखते हैं यहां dependent clause में हम देखते हैं कि कैसे यह जो हमने main clause मिलिये था he has a car यह main clause था प्लस इसमें जब हमने which is black he has a car which is black जब हमने यह जोड़ा तो इसमें he has a car तो इस sentence का प्रमुख हिस्सा हो गया main part independent clause है और दूसरा इसका dependent clause जो अपने आप में complete meaning नहीं देता जो कि काला है जो कि काला क्या हो सकता है pen भी काला हो सकता है car भी हो सकती है और कोई अन्य चीज भी काली हो सकती है लेकिन यह complete meaning नहीं देता तो यह क्या है आपका यह आपका जो है यह वाला portion यह क्या है independent हो गया आपका independent clause हो गया और दूसरा यह क्या हो गया dependent हो गया अब हम आपको बता देते कि क्यों हमने इस तरह से इसको विभाजित किया था क्योंकि आगे वाक के रचना होती है और इसी construction based पर जो है वाक के जो रहते हैं हमारे तीन तरह के होते हैं एक होता है simple sentence तो हमारा main clause जो रहता है वो simple sentence का निर्मान कर सकता है और दूसरा क्योंकि उसमें subject predicate होगा और दूसरा क्या है coordinate clause जो compound sentence end but either nor जो बनते हैं इनको हम compound sentences बोलते हैं तो एक compound sentences की रचना करते हैं और जब main clause subordinate clause को main clause का सहरा मिलता है एक main clause होता है बाकी से subordinate clause बनते हैं तब वो complex sentence की रचना करता है तो यही हिंदी में आपके complex sentence को हम मिस्र वाक की बोलते हैं और यहां इनको हम साधान वाक की बोलते हैं simple sentence को और compound sentence को संयुक्त वाक की हिंदी भासा में भी हम पढ़ते हैं अब जब हम आगे अगले वीडियो में आएंगे तो clauses को separately dependent clause जो types हैं उनको separately पढ़ेंगे लेकिन हमें यह जानना जरूई तक clause क्या है तो यह आपने समझ लिया पहली बाद group of words है दूसरी बाद subject and predicate होता है और incomplete or complete meaning दे सकता है यह दोनों चीज़े अब इसका link क्या है आगे कि आने वाले वह हक के रचना से इसलिए हमने इसको इस तरह से divide किया था कि clause को dependent और independent clause को main clause और coordinator में बताया था और dependent clause की जो main तीन है noun clause, adjective clause और adverb clause यहाँ इन तीनों को समझने के लिए अगर आप समझना कठिन नहीं है अगर आपने मेरे पिछले वीडियो को देखा होगा जहां मैंने phrases, different types के phrases के बारे में अपने अलग-अलग वीडियो में बताये थे अगर आप उसको देखा होगा या उस सुना होगा तो यह आप clause समझना आपको कठिन नहीं रहेगा बस clause क्या ही यह समझना जरूरी था, कारी वहीं होते हैं तो चलिए इसके पश्चात हम clauses के पश्चात हम sentences के बारे में जानते हैं थोड़ी वाक के रचना के बारे में कि वाक के रचना हमारी English की कैसी होती है और कितने टाइप के sentences होते हैं तो आईए हम पहले देखते हैं Sentences, सेंड वाक के रचनाओं के देखते हैं, कि कितने तरह के वाक होते हैं, उनके विशय में हम जानने का प्रियास करते हैं. Sentences तो पहले हम ज्यान लें, a sentence is a group of words that gives complete sense, complete sense, तो वाक क्या है, सब्दों का वो समुह है, जो पूर्ण अर्थ देता है, यानि कि इसमें subject, predicate और group of words वो बात तो आती हैं, और लेकिन हमारे clause में था complete और incomplete meaning का, यहां incomplete meaning बाली बात ही नहीं होती, यह complete ही meaning देगा, ठीक है, अब प्यारे विद्ध्यारती, अब हम आगे बढ़ते हैं, type of sentences के बारे में जानने से पहले mood waste, अभी आपने type of sentences जो देखे थे हमारे clause पे construction आधारित थे, जिस बेस पे हमारे simple compound और complex sentences थे, लेकिन कोड़ mood waste sentences होते हैं, लेकिन हम उससे पहले, mood waste sentence को समझने से पहले कुछ basic चीज है हमारी हिंदी और English में जो फार्ख होता है वाग के रचना हैं, उसको समझ लें, पहले हमारी English की वाग के रचना एक assertive sentence होता है, उसमें subject plus verb plus object या compliment भी हो सकता है, object जरूरी नहीं है, object आया तो ठीक है, नहीं तो इसके बाद इसके plus भी और complete, plus complimentary word, या plus rest of the sentence भी आप बोल सकते हैं, rest of the sentence, rest of the part, of the sentence, rest of the part of the sentence. ये, अब ये हम इसको जब हम कर रहे हैं, तो अब हम आपको बता दें कि हमारी Hindi में जैसे हमने लिखा भी था, अब माली ये वाक है, तो इसमें subject क्या हुआ, ये गेव हो गई वर्ब और बोक हो गया object, लेकिन वही जब हमारी Hindi ये तो हमारी English का pattern है, English, मैं हमारी वाक के रचना इस तरह किया है, लेकिन हमारी Hindi में वाक के रचना कैसी है, वो देखिए, उसने एक पुस्तक दी, ठीक है, अब आप इसमें देखते हैं, यहां हमारा subject जिसको बलते करता है, वो तो जैसे English में, वैसे इसमें, लेकिन यहां देखिए, यह difference आ गया, यहां क्या हो गया, object जो था, यह subject था, यहां पर, यहां object पहले आ गया, और उसके बाद वरवाई, यह हमारे Hindi और English के वाक के रचना में अंदर होता है, इसलिए बताया क्योंकि जब हम translation करते हैं, तो हमारे words को जो sentence, उसका proper इस्थान होता है, जो एक निश्चित जगा होती है, उसको वहां ले जाना, जरूर यह तब सही अर्थ होगा, नहीं तो हम वरवर टें translation करते हैं, उसने ही अबोक गेव, ऐसे लिख देते हैं, तो यह वाक के रचना क्या है, हमारे Hindi के word का translation हो जाता है, एक sentence की रचना नहीं करते हैं, इसलिए हमारा translation गलत हो जाता है, तो हमें इस चीज़ को समझना है, कि English की वाक के रचना, एक साधान जो assertive sentence होता है, उसमें subject, verb और object होता है, अब हम अलग-अलग mood-based sentences के बारे में जानते हैं, types of sentences कितने तरह के होते हैं, उनके बारे में जानने का प्रियास करते हैं, तो चलिए, आईए हम देखते हैं, type of sentences types of sentences में, अब हम सबसे पहले देखते हैं, पहला प्रकार होता है हमारा assertive और declarative sentence assertive और declarative sentence इसके दो भाग होते हैं, assertive और declarative sentence के, पहले इसके features, अब हम इसको detail में बाद में जानेंगे, इसकी वाग के रचना पहले हम समझ लें, इसकी वाग के रचना होती है, subject प्लस, वर्ब, प्लस, जो है, object या rest of the sentence, जो भी आता हो होता है, अब वर्ब में आपकी दो चीज़े हैं इसमें, यहाँ, अगर helping verb हैं, तो पहले helping verb आईगी hb लिखता हूँ मैं helping verb को, और mv main verb को, इस तरह से इन वाख्यों की रचना होगी और अंत में इसमें क्या है, प्लस, इस बात को दिहां रखी, जो पूरा वाख्यों हो जाएगा, उसके last में fully stop लगेगा अब यह दो तरह के होते हैं assertive sentences, इसमें दो प्रकार है assertive sentences के, कौन से दो प्रकार हैं, अब यह, इसमें इसके दो प्रकार यह हैं, एक प्रकार है आपका affirmative sentence, जैसे हमने लिखा था he gave me a book, वो affirmative sentence है और दूसरा हिस्सा होता है आपका जो कहलाता है negative sentence, अगर हम बोलते हैं he did not give me a book, तो वो negative हो जाएगा, इसलिए इस तरह से हम देखते हैं, कि affirmative और negative दो प्रकार होते हैं, दोनों ही assertive के हिस्से हैं फिर दूसरा हम इसमें देखते हैं interrogative sentences, तो interrogative sentences में अगर हम देखें, तो हमारे interrogative sentences जो हैं, वो क्या है, ये भी दो प्रकार के होते हैं, लेकिन ये interrogative क्या होते हैं, प्रिश्ण बनाने वाले, हम जब प्रिश्ण पूछते हमारा asking mode होता है, तो वो उसके आधार पर होते हैं तो मेरे परविद्या तो अभी मैं किसी ड्रामा या एक्षिन की बेज़ बता रहा हूँ तो अभी इसमें आपको ध्यान रखना है कि इसकी वाक की रचना क्या होती इसकी तीन इसका क्रम वाक की क्रम देख लीजिए पहले डबलू एच क्वेश्चन यह दी है डबलू एच का मतलब है वाट वेयर भेन वाय आदी ठीके ना डबलू एच क्वेश्चन वर्ड है ना पहला इस्थान यदि आपका आएगा तो डबलू एच क्वेश्चन वर्ड का आएगा फिर उसके बाद आपका इस्थान आएगा helping verb का अगर WH question based नहीं है तो helping verb जो है हम इसको short में लिएक देते है helping HB helping verb और फिर उसके sorry helping verb helping verb के बाद आपका next इस्थान आएगा subject और subject के बाद आपका अगला इस्थान इसमें जो आएगा वो है बाकी main verb बगेरा जो उसकी है और rest of the sentence और last में question mark तो इस तरह interrogative sentence हम देख सकते हैं यहाँ दो तरह के interrogative sentence कितने दो तरह एक तो WH question है WH से मतलब हमार what, where, when और एक helping verb से start होने वाले yes or no question क्योंकि जितने question helping verb से start होते हैं उनका जवाब yes or no में होता है तो इनको yes or no questions भी बोल सकते हैं और जो हमारा WH question है वो informative कहलाता है यह informative informative questions क्योंकि इनमें WH के informative questions क्यों बोलते हैं तो informative questions का इसलिए बोला जाता है क्योंकि यह जो WH है इसमें मतलब जैसे अगर मालने लो WH का मतलब हो तो उस व्यक्ति का नाम बताना पड़ेगा when तो उस कब समय बताने पड़ेगा where तो इस्थान बताना पड़ेगा why तो कारण या उद्देश जो है वो बताना पड़ेगा इस तरह की यह questions है how, किस धंग से, किस मैनर से हुआ यह बताना पड़ेगा इस टाइप की questions जो है यह WH questions कहलाते हैं तो यह आपकी क्या है किस विशाय में हुआ आपके interrogative और negative sentences के हैं तो अब हम इसमें उद्धान देखते हैं interrogative और negative के जो किस तरह से उसमें दो तरह की questions है पहले हम देख लेते हैं आपका जो है yes or no questions informative चलिए informative questions देखते हैं informative questions में हमने पहला लेक लिया कि where do you live where do you live तो इसमें आप देख रहे हैं विद्धान आप इसमें देख सकते हैं अच्छे तरह से कि wh question पहले है फिर do helping वार्फ है फिर ये subject है और फिर ये rest of the sentence वार्फ है तो इस तरह हमने आपको बता है था कि क्या होता है ये informative questions होता है और last question mark आपका है अब दूसरा हमने बोला था yes or no questions आप किसी भी helping verb से start करेंगे तो उसका question जवाब जैसे हमने का do you do you live in nursing poor do you live in nursing poor जब हमने where do you live पूछा तो आपने जवाब दिया था क्या देते where का जवाब ये होता है nursing poor I live in nursing poor लेकिन हम पूछ रहे हैं क्या आप nursing poor में रहते हैं do you live in nursing poor तो आपका जवाब yes or no में होगा तो इस तरह के दो तरह के interrogative जो questions होते हैं तो ये आपके दूसरे तरह के वाख है और इनकी वाख के रचना आपको पहले ही बता चुके है interrogative की पुनाई लिख देता हूँ कि WH WH के बाद helping verb helping verb के बाद subject और subject के बाद जो भी rest of the sentence है उसको लिखने के बाद last question mark आपको लगाना है जबकि यहां assert sentence में हम full stop लगा रहे थे चलिए अब हम इसके बाद अगले आगे के वाख के उपर चलते हैं तीसरे type के वाख के जो हम लेते हैं तीसरा प्रकार का वाख के जिसको हम imperative sentence बोलते हैं imperative sentence imperative sentence क्या है imperative sentence imperative इसको कुछ आदेसात्मक इच्छात्मक बोलते हैं या जो है तो हम आपको simply बता दे imperative sentence जो है यह हमारे आदेस भी है इच्छा भी है विश भी है और हमारा request भी है सभी तरह की चीजें इसमें आती है इसका main चीज इसमें यह होती है कि इसकी सुरुआत subject से नहीं होती क्योंकि इसका subject किलियर होता है आप जिस से बोल रहे हैं यह यह इसका subject होता है लेकिन उसकी जरूत नहीं होती क्योंकि हम जब सामने वाले से बोलते हैं तो सीधर उसके वाग किसे उससे मतलब होता है तो मतलब इसका शुरुवात जो है वो वर्ब से या वर्ब मतलब helping वर्ब या main वर्ब से हो सकते हैं और इसके बाद object हो तो object नहीं हो तो सिर्फ वर्ब से भी हो सकती है तो ये एक single word से भी sentence बन सकता है तो वर्ब प्लस object ये ज़रूरी नहीं है अब हम इसमें देख लेते हैं imperative जैसे उन्होंने कहा sit down अब यहाँ कोई object नहीं है अब जैसे उन्होंने कहा give it to me ये अप में यहाँ object आ गया ये सब है अब उसके बाद जो requesting word है इसके मतब पहले लग जाते हैं ये आप अफिशनल रहता है always है or never है ये जो never tell a lie ये suggestion बगेरा भी है never tell a lie always speak the truth always speak the truth और इस तरह का भी proposals बगेरा जो कहते हैं मतब encourage करने के लिए साहत में अपन जैसे लेट्स स्टार्ट इस तरह के वाखे इन सब में जो बात कर रहे हैं वो सामने वाले व्यक्ति जिसको यू कहके बलाते हैं उनसे बात कर रहे हैं तो हम देखते हैं imperative sentence की रचना जो है वर्व और से होती है main चीज से में वर्व का होना वर्व के आगे अब request वाले please kindly और जो word हो सकते हैं वो लग सकते हैं और उसके लेकिन वर्व के प्रशार object हो या ना हो इस पर यह उस पर depend करता है कि हमारा request command किस तरह के है अब इसके बाद हम अगला देखते हैं हमारे जो चोंते तरह के वाक हैं वो कहलाते है exclamatory sentence exclamatory sentences क्या होते हैं हमारे यह जो है exclamatory sentences exclamatory sentences वो वाक हैं जो periodic sciences जो हमारे surprise को अब वो surprise आपका क्या हो सकता है गुसे का भी हो सकता है फियर का भी हो सकता है गुलत प्रोल भावना को लेकिए जब कोई आश्यली की सीमा वो वेक्त करता है वो आपके वाक्य होते हैं जैसे हम ना का what a man what a man how brave he is या he was तो हम देखते हैं ज्यादत तरह हमारे जो sentence और भी बोलने के डंग पे हैं लेकिन exclamatory sentences अगर हम देखें तो इनकी रचनाओं में अगर हम देखते हैं what plus a noun या noun phrase what plus a noun how plus an adjective or an adjective how plus an adjective और एड़वर्ब भी हो सकता है how bravely he fought तो एड़वर्ब भी हो सकता है यह दो हम इस तरह से आपके इन exclamatory sentence होते हैं और खासियत इन sentences की क्या होती हैं लास्ट में यह आश्यरी बोधक्षिन जो exclamatory sign है यह लगता है में यह हमारे आश्यरी बोधक्षिन के और अब हम इसके बाद पाँचवी तरह के और वाक्षिन देखते हैं जिसमें हम प्रात्नावेश या श्राप जो देते हैं optative sentences optative sentences optative sentences क्या होता है हमारे optative sentences जो रहते हैं वो आप क्या है हमारी जो wish है इच्छा हमने सुब कामनाई देते हैं बद्दुआ भी दे सकते हैं या किसी को blessing दे रहे हैं वो उस टाइप के बाग के जो हैं वो आते हैं जैसे उनने जादतर हमने ये तो सुना है may God bless you may God bless you तो आप देख रहे हैं इसमें भी exclamatory sentence है ये मे से भी start हो सकते हैं आप कई जगे बोला show it be किसी ने वर्दान मांगा और हमने उसके वर्दान उसने जो भी मांगा और हमने ईश्वर कह देते हैं तो थास्त शो इट भी long live the king may you live long may you live long अब आपने ये भी देखा हो may God may God may God may God may God renew him तो इस तरह हम देख सकते हैं इसमें भी exclamatory sentences ये sign लगता है last way तो इस तरह से हम देखते हैं कि ये जो हैं optative sentences इतने तरह के वाक्य होते हैं और इनकी रचना हमने देखिए किस तरह से होती है तो इनकी रचना में से शुरू हो सकती है blessing तथास्त करें शो और फिर वाद में उसके बाद ये subject आ जाता है और उसके बाद आप देख रहे हैं कि मतब ये में शो और दूसरे प्रकार शे भी हो सकता है जाद तरह हमारी blessings जो रहती है वो में से start होती है तो मेरे प्यारी वद्ध्यारतियों यहां आज हमने type of sentences, types of clauses देखे और ये केवल basic की है विवन्य प्रकार के sentences और detail में हम अगले classes में इसकी study करेंगे और बहताधन से समझेंगे तो have a nice day my dear students, see you again in my next videos